हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग किस पॉइंट को कवर करने वाले हैं? यस, अभी आप सभी लोगों को पता ही है कि क्वार्टर वन के रिजल्ट की शुरुआत यहाँ पे हो चुकी है, बट यस ये हफ्ते से हम लोग को बड़े-बड़े कंपनी के नंबर देखने को यहाँ पे मिलने वाले हैं। एंड जैसे कि मैंने अभी आप आज के दिन का आपने पहला वीडियो तो यहाँ पे ज़रूर देखा होगा, वहाँ पे मैंने आप लोगों को बताया भी था कि आपकी लिस्ट रेडी होनी चाहिए। तो उसी में से एक कौन सी लिस्ट मैंने आप लोगों को बोली थी कि यस, कुछ स्टॉक ऐसे रहते थे जहाँ पे कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें चल रही है, ठीक है, आप बोल सकते हैं कॉन्ट्रोवर्सी है। कुछ कंपनी ऐसे जिनके नंबर्स लास्ट टाइम बहुत शानदार आए थे, तो इस वक्त उनके एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा हाई रहेंगे। कुछ कंपनी ऐसे थे जिनके नंबर्स कई समय से लगातार कंसिस्टेंटली थोड़े ख़राब देखने को मिले थे due to, uh, various external issues, ठीक है। कुछ कंपनीज हम कह सकते हैं उनमें कुछ हम लोग को बीच में ही अलग-अलग खबरें सामने आती हुई देखने को मिली थी। तो ऐसे जो स्टॉक्स है दोस्तों, हाँ, उनके भी नंबर्स हम लोगों ने क्या करना होते हैं, स्टडी करने होती है। इवन दो वो स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में भी नहीं है, फिर भी आपने क्या करना होता है, उनको स्टडी करना होता है, वरना हम सीखेंगे कैसे, एंड सीखेंगे नहीं तो ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो चलिए ऐसे में आप लोगों को कुछ एग्जांपल्स देना चाहूँगा उन स्टॉक से रिलेटेड, मतलब आप इनको क्या कर सकते हो, रडार के ऊपर रख सकते हो। एंड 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 जो भी स्टॉक्स बताने वाला हूँ वो कोई इतने ही स्टॉक्स नहीं है, लिस्ट निकाले जाए तो इतनी बड़ी लिस्ट निकलेगी कि वीडियो मतलब हम कह सकते हैं कि आधे घंटा का भी बन सकता है। बट मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाहूँगा कि किस प्रकार की चीज़ें आपने यहाँ पे करनी चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग कैटेगरीज में आपके सामने रखूँगा, चार पाँच कैटेगरीज। उसमें से पहली कैटेगरी है दोस्तों कि हायर एक्सपेक्टेशंस वाले स्टॉक्स। यस, ये ऐसे स्टॉक्स है दोस्तों जहाँ पे हम कह सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा ओवर एक्सपेक्टेशन बाजार इनसे लेकर चल रहा है। ओवर एक्सपेक्टेशन मतलब क्या कि यस, इनके नंबर्स आने चाहिए तो अच्छे ही आने चाहिए, क्योंकि लास्ट टाइम की भी अगर हम लोग बात करें तो कंपनी के नंबर बहुत ही अफलातून थे। तो कभी-कभी ओवर एक्सपेक्टेशन भी ख़राब चीज़ होती है, क्योंकि आप बोलते हैं ना कि ओवर एक्सपेक्टेशन क्या है मुझे कि ये प्लेयर ने 200 रन स्कोर करना ही चाहिए, ठीक है, और अगर वो 180 पे भी आउट हुआ तो हम यस उसको थम्स डाउन कर देते। तो ऐसी भी चीज़ें बाजार में होती है। आप यहाँ पे चेक करोगे अभी क्यू वन के नंबर्स में तो कौन-कौन से स्टॉक्स ऐसे हैं जो कि ओवर एक्सपेक्टेशन के चलते यहाँ पे बाजार में मतलब उनके नंबर्स को एनालाइज किया जाएगा। पहला तो है पॉलीकैब। आपको याद होगा लास्ट टाइम क्वार्टर फोर के नंबर पॉलीकैब के अफलातून थे, खतरनाक थे, राइट। सो ज़रूर पॉलीकैब इंडिया के ओर से मतलब देखा गया शेयर होल्डर जो रहेगा, बाजार रहेगा, उसके एक्सपेक्टेशन बहुत हाई यहाँ पे रहने वाले हैं। थोड़ा सा भी 19-20 हुआ तो स्टॉक यहाँ पे लुढ़क सकता है। गिरना मतलब ये नहीं कि कोई गड़बड़ हो गई, फ्रॉड हो गई, मैं जस्ट एक ट्रेडिंग पर्पज से रिलेटेड वो भी बात आपको बताना चाहूँगा। Then icici bank, खतरनाक किलर नंबर्स हम लोग को इसके भी देखने को मिले थे। सो क्या इस वक्त भी नंबर्स अच्छे रहेंगे, एनपीपी अच्छा रहेगा, ये एक फोकस रहेगा। देन बजाज finance, उन्होंने तो क्यू वन का जो ट्रेलर भी था वो भी ज़बरदस्त यहाँ पे प्ले कर दिया है, सात परसेंट सवा सात परसेंट की तेज़ी देखने को मिली थी। तो बजाज finance के और हर किसी का यहाँ पे एक्सपेक्टेशन रहेगा नंबर के प्रति वो बहुत ही ज़्यादा हाई रहेगा। थोड़ा सा भी उन्नीस बीस हुआ तो स्टॉक फटाक से नीचे भी यहाँ पे आ सकता है। Then tata मोटर्स की बात करें, इसके भी नंबर्स की अगर मतलब आप देख ही सकते हो tata मोटर तो एकदम टॉप लेवल पे चल रहा है। मतलब अगर आप चेक करोगे तो सडनली अभी आप डेटा कैसे देख सकते हो, पाँच साल में 136% रिटर्न्स हम लोग को नज़र यहाँ पे आ रहे हैं, ठीक है। एंड अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखोगे तो जैसे आपको बोला था कि यस जो मल्टी ईयर ब्रेकआउट है वो हम लोग को होते हुए देखने को मिल रहा है। अभी ऐसे माहौल में कंपनी के नंबर्स अगर अच्छे आ जाते तो यस, यहाँ से और बूस्ट हम लोग को मिलते हुए देखने को मिलेगा। एंड tata मोटर की बात करें, आपको याद होगा दोस्तों, क्या चीज़ याद होगी कि Q4 में कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया था, उसके पहले Q3 था, वहाँ से कंपनी ने प्रॉफिट दिखाया, मतलब उसके पहले क्वार्टर टू था, उसके पहले का क्वार्टर वन, उसके पहले का क्वार्टर फोर, उसके पहले का Q3, सभी के सभी लॉस में थे। सो दो क्वार्टर ऐसे हो चुके हैं जहाँ पे कंपनी ने लगातार प्रॉफिट दिखाया है, तो उम्मीद हो तो बहुत ही ज़्यादा हायर लेवल पे देखने को मिल रही है कि बॉस इस वक्त के भी Q1 के नंबर्स प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे नजर आनी चाहिए। एंड ऑलरेडी स्टॉक एकदम टॉप लेवल पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर प्रॉफिटेबिलिटी वापस यहाँ पे मिस हो गई तो फिर बियर वालों को क्या है, फटाफट यहाँ पे रीजन मिल जाएगा। एंड जिनको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है वो भी फटाफट यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग करते हुए देखने को मिल सकते हैं। मतलब जो ट्रेडर होते हैं, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर होते हैं, वो क्या कर लेते हैं, सडनली अपनी पोजीशन यहाँ पे स्क्वायर ऑफ यहाँ पे कर लेते हैं। तो इसीलिए tata मोटर की अगर हम बात करें, बहुत ही हायर एक्सपेक्टेशन बाजार यहाँ पे लेके चलेगा कि इनके नंबर प्रॉफिटेबिलिटी दिखनी चाहिए, माइनस में जाना नहीं चाहिए, जो कि इसके पहले यहाँ पे चलता था। देन दोस्तों हम लोग बात करेंगे VBL, वरुण बेवरेजेस की बात करें दोस्तों, तो वरुण अभी ये कौन से नंबर है, Q1। Q1 में कौन कौन सा मंथ आता है, अप्रैल, then May and June, ठीक है। ये अप्रैल मई की बात करें, ये कौन से मंथ थे, हाँ गर्मी बहुत ज़्यादा थी, तो गर्मी बहुत ही ज़्यादा थी, ओवर हीट हम लोग को देखने को मिलता था, हीट वेव देखने को मिला था। तो जो कंजम्पशन होता है किस चीज़ का, यस ये जो बेवरेजेस है, ठीक है, सॉफ्ट ड्रिंक का, वो बहुत ही टॉप लेवल पे जाता है। तो VBL के जो भी Q1 के नंबर होते हैं ना दोस्तों, हमेशा ओवर एक्सपेक्टेशन यहाँ पे रखे जाते हैं, ठीक है। अगर मैं आपको इसका डेमो दिखा दूँ तो आप चेक कर सकते हैं, देखिए क्वार्टरली रिजल्ट मैंने ओपन कर दिए हैं। तो हम लोगों को क्या देखना है, इसके पहले के जून के नंबर देखिए, ठीक है, एंड मार्च के देखिए, ठीक है, मार्च मतलब क्वार्टर फोर के। तो क्वार्टर फोर में आप देख सकते हो सेल्स देखिए कितने के हुई थी, 2800 करोड़ के माल बिका था, बट जून में देखिए कितना बिका था, लगभग लगभग 5000 करोड़। क्यों? यस, क्योंकि गर्मी ना ज़्यादा, क्योंकि मार्च की अगर बात करें, मार्च क्वार्टर मतलब क्या रहता है, जनवरी फरवरी मार्च, तो जैन फेब की बात करें थोड़ा सा ठंडा ठंडा माहौल रहता है, थोड़ा सा कूल कूल माहौल रहता है, तो जो कंजम्पशन होता है बेवरेजेस का वो थोड़ा सा हम लोग को कम देखने को मिल जाता है। तो इसीलिए आप देख सकते हैं गर्मी के सीजन से मतलब मार्च टू जून देखिए क्या परफॉर्मेंस है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखिए कि कितना है, 500 का था सीधा 1200, ठीक है। एंड ये कोई एक बार नहीं हुआ है, इसके पहले ये 2022 का एग्जांपल दिखा है, 2021 में आ जाते हैं तो ये देखिए 2021 का डेटा चेक कीजिए, आप ही के आंखों के सामने है, कितना था 2241, नेक्स्ट इसमें कितना हो गया 2450 हुआ। प्रॉफिट भी देखिए तीन तीन सौ से पाँच सौ सत्तर करोड़ का देखने को यहाँ पे मिल रहा है। देन उसके पहले का देख लीजिए कि यहाँ पे कोविड का समय था, बट फिर भी 1676 था। देन कोविड के चलते थोड़ा सा ये मिसमैच होते हुए देखने को मिला था, बट फिर भी 1640 रहा। एंड ऑपरेटिंग प्रॉफिट 250 से 350 पौने चार सौ देखने को मिले। तो कंक्लूजन क्या है, कंक्लूजन ये कि जून मतलब ये Q1 का डेटा जो रहेगा, ठीक है, जो अभी का डेटा कितना था मार्च का 3893, इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट बाजार करेगा। एंड जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 798, इससे ज़्यादा वो एक्सपेक्ट करेगा, ठीक है। तो ये देखने वाली बात होगी। तो इसीलिए VBL के ऊपर ये जो Q1 के नंबर रहते हैं ना, हाई ओवर एक्सपेक्टेशन होते हैं दोस्तों, थोड़ा भी उन्नीस बीस हुआ एक रीज़न मिल जाता है कि तो चलिए थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग कर लेते करके। तो ये चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे स्टडी करनी होती है, चेक करनी यहाँ पे होती है। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो कुछ मोमेंटम स्टॉक्स, मोमेंटम स्टॉक मतलब क्या कि अरे ज़बरदस्त तेज़ी उनमें हम लोग को देखने को मिल रही है, तो उनका मोमेंटम खराब कैसे हो सकता है? ऑब्वियसली अगर नंबर खराब हो गए तो वो गिर सकते हैं, मतलब कई टाइम तक वो भाग नहीं रहे थे एंड अभी उन, वो लगातार भाग रहे। जैसे कि बात करें तो idfc first bank, तो आप चेक कर सकते हैं idfc first bank का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न इतने समय के बाद idfc first bank ने इतना पुराना लेवल अपना तोड़ के वो नए लेवल तक हम लोग को जाते हुए देखने को मिल रहा है। सो ये जो पॉजिटिव मोमेंटम बना है idfc first bank में, उसको टिकने के लिए कंपनी के q1 अच्छे आने बहुत इंपॉर्टेंट है। मान लीजिए अगर खराब आते हैं तो, तो ऑब्वियसली एक वापस रीजन मिल जाएगा, यही जो लेवल है वो रेसिस्टेंस वापस बन जाएगा, जो कि इसके पहले भी इसी प्रकार की चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली थी। तो इसीलिए idfc first bank radar पे ऊपर होना चाहिए। आईटीसी की अगर हम लोग बात करें, शानदार मोमेंटम बना हुआ है, लगातार तेज़ी देखने को यहाँ पे मिल रही है, एकदम टॉप लेवल पे यहाँ पे चल रहा है। तो ऐसे टॉप लेवल पे अगर कंपनी के नंबर भी टॉप नॉच आते हैं तो ये टॉप और भी टॉप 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 यहाँ पे बन के आगे बढ़ते हुए देखने को मिल सकता है। एंड अननेसेसरली अगर बाजार को कोई एक्सक्यूज़ मिल गया कि नंबर थोड़े से फ्लैट डाउन है, तो फिर हाँ इसी को प्रॉफिट बुकिंग में भी यहाँ पे क्या किया जा सकता है, तब्दील किया जा सकता है। तो इसलिए मोमेंटम वाले स्टॉक है, इनको हम लोगों ने स्टडी करना है। देन अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो डिफेंस सेक्टर, इसमें भी मोमेंटम पॉजिटिव चल रहा है, सरकार की ओर से ऑर्डर्स आते ही जा रहे हैं। तो डिफेंस में तो आपको पता है बहुत सारे शेयर्स के आपकी लिस्ट मिल जाएगी। यहाँ पे माझगांव डॉक है, एच एल की बात करें, ठीक है, जेन टेक की बात करें, ड्रोन जैसी कंपनियाँ, उनका भी मोमेंटम ज़बरदस्त पॉजिटिव देखने को यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है, उनके ऊपर अभी आप लोगों का फोकस रहना चाहिए। देन रेलवे स्टॉक की बात करें तो वहाँ पे भी मोमेंटम पॉजिटिव यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है, आईआरसीटीसी को छोड़कर हम बात यहाँ पे कर सकते हैं। बाकी की अगर हम लोग बात करें तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। खास करके अगर हम लोग बात करें तो आरवीएनएल को कितने सारे ऑर्डर्स यहाँ पे मिल चुके हैं। सो ऐसे स्टॉक आप अपने रडार के ऊपर यहाँ पे सेट करके रख सकते हो। उसी के साथ साथ इरकॉन इंटरनेशनल को भी आप स्टडी कर सकते हो। ये कुछ मोमेंटम थोड़ा बहुत रेलवे स्टॉक्स में पॉजिटिव होते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। देन दोस्तों हम लोग बात करेंगे बाजार बिल्कुल हायर लेवल पे है, तो ऐसे हायर लेवल पे यस जो Stock Market से रिलेटेड काम करने वाली कंपनी है उनका भी परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिल जाता है। तो cdsl रडार के ऊपर रहना चाहिए। देख लेंगे कि इस क्वार्टर में क्या कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा रहा। वैसे तो देखा गया तो जून एक ही मंथ मिला है, उसके पहले अप्रैल मई में थोड़ा सो सो ही परफॉर्मेंस चल रहा था, बट स्टिल चेक कर लेंगे कि ओवरऑल परफॉर्मेंस क्या है। Then bse limited के रिजल्ट देखेंगे कि परफॉर्मेंस कैसा है। angel one का परफॉर्मेंस देख लेना कि ओवरऑल कैसा परफॉर्मेंस चल रहा है। share india सिक्योरिटीज़ का परफॉर्मेंस देख लेना जो कि demat account से रिलेटेड बिजनेसेस करते हैं। तो ये पॉइंट भी आप लोगों को पता होना चाहिए। देन दोस्तों आ जाएंगे कॉन्ट्रोवर्सी वाले स्टॉक्स, राइट। कुछ ना कुछ share market में चलता है कि नहीं, मीडिया में बहुत ही ज़्यादा हंगामा देखने को मिल जाता है, पॉलिटिक्स चलते हुए देखने को मिल जाता है। तो कंट्रोवर्सी में तो सबसे बड़ा कंट्रोवर्सी तो आपको पता ही है, adani के शेयर्स में होते हुए देखने को मिली थी। तो उनके नंबर्स को आप चाहो तो थोड़ा बहुत स्टडी यहाँ पे कर सकते हो। देन स्पाइस जेट जैसी कंपनी कितना सारा कोर्ट इश्यूज देखने को मिल जाते हैं, plus minus plus minus chart pattern देखिए, तो इस स्टॉक को स्टडी करना है। देन मणप्पुरम finance की बात करें तो यहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें हुई थी, ईडी की एंट्री हुई थी, देन प्रमोटर कोर्ट में चले गए थे, तो कोर्ट ने इन ईडी के खिलाफ यहाँ पे बयान दे दिया। तो इस प्रकार की चीज़ें हम लोग को होते हुए देखने को मिली थी। तो इसको आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो, जी एंटरटेनमेंट को चाहो तो स्टडी कर सकते हो, ठीक है। eki energy की अगर हम लोग बात करें, जहाँ पे बीच में जो ऑडिटर यहाँ पे आए थे उन्होंने रिजाइन यहाँ पे किया था, तो इसके चलते स्टॉक लगातार हम लोग को क्रैश होते हुए देखने को मिला था, ये देखिए, ठीक है। तो ज़रूर यहाँ पे ऐसे कंपनीज आपके रडार के ऊपर होनी चाहिए कि क्या परफॉर्मेंस चल रहा है करके, तो बहुत कुछ चीज़ें आप लोगों को सीखने को यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, नेक्स्ट यहाँ पे आ जाएंगे कुछ ऐसे कंपनी जिनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा पुअर रहा है। पुअर रहा है मतलब क्या कि पिछले कई क्वार्टर से वो इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दे रहे, खास नहीं दे रहे इसका अर्थ ये नहीं कि वो खराब हो गए करके। हाँ, हम कह सकते हैं रॉ मटेरियल के दाम बढ़ गए, इसके चलते थोड़ा सा डिमांड कंस्ट्रक्ट हो गया, इसके चलते वो नीचे आए। तो क्या इस क्वार्टर में वो वापसी करेंगे? जैसे कि अगर हम लोग बात करें तो आरती इंडस्ट्री है, लगातार गिरावट देखने को मिली, कंपनी तो फैंटेस्टिक है बट येस जिस फेज से चल रही है तो थोड़ा सा इनको दिक्कत हो रहा है, यूरोप से कम डिमांड देखने को मिल रहा है। देन डिवीज लैब है, ठीक है, एपीआई का मार्केट थोड़ा सा कम देखने को मिल रहा है। देन देखा गया तो रिलैक्सो फुटवेयर है, तो वहाँ पे भी थोड़ा सा परफॉर्मेंस नरम देखने को यहाँ पे मिला था, राइट। हम कह सकते हैं यहाँ पे महंगाई के चलते इनको इश्यूज देखने को मिले थे। ट्राइडेंट जैसी कंपनी है, यहाँ पे भी महंगाई की मार इनके ऊपर पड़ती हुई देखने को मिली थी। तो इनके क्या हुए थे, एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा शूटअप हुए थे, एंड एक्सपेंस जब ज़्यादा शूटअप होते हैं तो आप इनकम कितना भी करो, रेवेन्यू कितना भी करो, आपका प्रॉफिट एंड मार्जिन नीचे आ जाते हैं। तो इस वक्त का परफॉर्मेंस इनका क्या रहेगा, ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं, मैंने आप लोगों को जस्ट कुछ एग्जाम्पल दिखाए, तो इन स्टॉक्स को भी आप यहाँ पे स्टडी कर सकते हो। कुछ और भी अदर कैटेगरीज में स्टॉक्स है, जैसे कि yes bank को हम स्टडी करते हैं, चेक करते हैं कि इनका जो अभी का जो रिस्ट्रक्चरिंग यहाँ पे हुआ है एआरसी के बाद, तो इनका एनपीपी कैसा है, एनपीए कैसा है, प्रॉफिट कैसा है, प्रोविजनिंग कैसा है, ये आपने स्टडी करना है। इंडसइंड bank को आप चाहो तो स्टडी कर सकते हो, जो कि कोविड के बाद ज़बरदस्त यहाँ पे क्रैश होते हुए देखने को मिला था एंड उसकी रिकवरी अभी तक प्री कोविड लेवल तक भी नहीं हुई है। bank खराब नहीं है, हिंदू हिंदुजा ग्रुप से बिलोंग करती है, बट येस अभी तक कमबैक होते हुए देखने को नहीं मिला। जहाँ पे इसके जो कॉम्पिटेटर है एक्सिस, कोटक, आईसीआईसीआई, एचडीएफसी, ठीक है, एसबीआई, ये सारे हम लोग को प्री कोविड लेवल को तोड़कर उसके ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। तो ज़रूर इनके नंबर्स यहाँ पे स्टडी करना थोड़ा सा इंटरेस्टिंग बात बनता है। And then none other than IT sector हर किसी के रडार के ऊपर यहाँ पे रहेगा ही रहेगा कि इनका परफॉर्मेंस कैसा चल रहा है, क्या खराबी परफॉर्मेंस यहाँ पे बरकरार रहेगा या फिर कुछ रिकवरी देखने को मिलेगी, ये भी चीज़ देखना यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात बनती है। सो ठीक है दोस्तों, पूरी लिस्ट मैंने आप लोगों के सामने रख दिया। एंड अगेन कहना चाहूँगा ये कोई लिमिटेड स्टॉक की लिस्ट नहीं थी, ऐसे बहुत सारे स्टॉक आप खुद से भी आइडेंटिफाई यहाँ पे कर सकते हैं। मैंने जस्ट आप लोगों को एक एग्जांपल बता दिया कि कैसे आपने ये इस प्रकार की लिस्ट बना के यहाँ पे रखनी होती है, तो आपको कुछ ना कुछ नई चीज़ें सीखने का मौका यहाँ पे मिलता रहता है। जितना आप इन स्टॉक से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट करते रहोगे, खुद का एनालिसिस करते रहोगे, ठीक है, उतना ही आप यहाँ पे मार्केट में स्ट्रांग होते जाएंगे, आपके प्रेडिक्शन स्ट्रांग होते जाएंगे, ठीक है। तो आशा करता हूँ कुछ नई चीज़ें भी आप लोगों को सीखने को मिली होगी। तो आप चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हो। एंड demat account अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट भी आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे lectures मेरे साइड से फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर बाजार को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।